हमारा मुद्दा है कि विधायक निधि का पैसा हंड्रेड परसेंट हमने क्षेत्र में खर्चा किया है। चार सौ तीन विधायकों में इकलौता Omprakash Rajbhar विधायक है जो अपने निधि का पैसा अपने क्षेत्र अपने जनता के बीच में खर्च किया है। कहीं से कोई आरोप प्रत्यारोप नहीं है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ की आज़ादी के पचहत्तर साल में जितने एम एल ए जहूराबाद के लोगों ने चुना, जहूराबाद की बदौलत Omprakash Rajbhar ने पूरे देश में वंचित, पिछड़ा, दलित, अल्पसंख्यक की लड़ाई सदन से लेकर सड़क तक जिस मजबूती से लड़ा है, शायद उत्तर प्रदेश ही नहीं देश में एक इतिहास होगा। और अपने विधानसभा ही नहीं पूरे प्रदेश के चौबीस करोड़ आबादी के हक अधिकार को लेकर के हमने मंत्रिमंडल से इस्तीफा दिया, ये भी देश की राजनीति में एक इतिहास है। हमारा साफ साफ बात है कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। भागीदारी को लेकर के हम बराबर लड़ते हैं। कि आज उठा के देखिए, खंगार है, अर्कबंसी है, आरक है, बिहार है, पाल है, प्रजापति है, बिंद है, राजभर चौहान है, केवट है, मल्ला है, नाई है, गोंड है, लोहार है, कहार है। आप गाजीपुर में छब्बीस थाने हैं जनपद में, एक भी थाने पर इनका बेटा दरोगा नहीं है। इनको हिस्सेदारी कैसे मिले? जुल्हा, दुनिया, अंसारी, साईं, दर्जी, फकीर। इस देश में सियासत कहाँ जा रही है? हिंदू मुसलमान करने से होगा, भारत पाकिस्तान करने से होगा? हम लोगों की साफ साफ सोच है। हमारा जो मुद्दा है, हम देश में जातिवार जनगणना चाहते हैं। उन्नीस सौ इकतीस में जातिवार जनगणना हुई है, नब्बे साल हो गया। दूसरा, हम सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट, जो पिछड़े समाज को सत्ताईस परसेंट रिजर्वेशन है जो लागू है, उसमें उन्यासी जातियां उत्तर प्रदेश में हैं, बारह जातियों को लाभ मिला है, शेष जातियां बची हुई हैं। तो उनको हिस्सा दिलाने के लिए मैं सत्ता में था तो सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट राघवेंद्र सिंह के नेतृत्व में मुख्यमंत्री से कह के कमेटी बनवाई, रिपोर्ट तैयार है। सात नौ ग्यारह में बंटवारा हो गया है, लेकिन ये सरकार दो साल दस महीना से रद्दी की टोकरी में रखी है, उसको हमारी प्राथमिकता है। तीसरा हमारा है कि घरेलू बिजली का बिल हम सरकार बना के पाँच साल माफ़ करेंगे। गरीबों को निःशुल्क, अनिवार्य और फ्री शिक्षा स्नातकोत्तर तक, इसको लेकर के। और पूर्वांचल देश प्रदेश को चार भागों में, हमारा पूर्वांचल अलग बड़ा प्रदेश हो गया है। नेता नारा लगाते हैं कि छोटा परिवार सुखी परिवार, तो फिर छोटा हमारा प्रदेश हो जाए तो विकास के रास्ते पे चले। कोई ऐसा इलाका नहीं है, एक एक गांव में अस्सी अस्सी साठ साठ लाख रुपए के काम हुए हैं। चले जाइए सावर, नाम खाली लीजिए। हम अपने मद के अलावा हट करके संबंध केशव मौर्य जी से, संबंध स्वामी प्रसाद मौर्य से, संबंध आपके विजय पाठक जी से, मतलब जितने।
जब अब कहा जाएगा तो हमारी बात थोड़ी कड़वी लगती है। अब तो जब सरकार भेदभाव कर रही है तो सरकार के ये इशारे पर पुलिस होती है, तब पुलिस भी अब जातिवाद कर रही है, सरकार भी कर रही है। आप लखीमपुर खीरी नौ लोगों की हत्या हुई और मंत्री का बेटा होने की वजह से गिरफ्तारी नहीं। पत्रकार अगर खाली मिड डे मील योजना का सही बात दिखा दिया कि नमक और रोटी खिलाई जा रही है तो उसको जेल हो सकती है, लेकिन मंत्री का बेटा, वो भी देश के गृह राज्य मंत्री का बेटा, गाड़ी चढ़ा करके और मार रहा है, उसके रिएक्शन में वहाँ नौ लोग मर जा रहे हैं। एक पत्रकार की भी उसी में हत्या हो जाती है और उसकी गिरफ्तारी शायद इस देश में कोर्ट नहीं होता तो हमको नहीं लगता कि ये देश के नेता उसकी गिरफ्तारी करते हैं।
चर्चा है कि दो हज़ार बाईस में Omprakash Rajbhar एक बार फिर से बीजेपी के साथ जा रहे हैं, कितनी सच्चाई है इसमें?
दिवा स्वप्न।